ग्लोबल वार्मिंग का बढ़ता खतरा और बिगड़ते मौसम के मिजाज को फिर से राह पर लाने के महत्वाकांक्षी उद्देश्य की पूर्तता के लिए भारत भर में एक करोड़ बीस लाख वृक्ष लगाने का संकल्प दावत इस्लामी हिंद संस्था द्वारा किया गया। इस अभियान के माध्यम से दावत इस्लामी हिंद इस सामाजिक संस्था ने 20 जुलाई 2020 से एक करोड़ 20 लाख वृक्ष लगाने का संकल्प लिया था। संकल्प को अमल में लाने का प्रयास कोरोना संकट काल में प्रभावित हुआ था। इस कोरोना काल में संचार बंदी और अन्य कारणों से इस महत्वाकांक्षी संकल्प को आगे बढ़ाने में दिक्कत आई थी, लेकिन अब 26 जनवरी 2021 प्रजातंत्र दिन से इस मुहिम को आगे बढ़ाने का संकल्प दोहराया गया है। इस विषय पर हुई ऑनलाइन सभा में संस्था के वरिष्ठ सदस्य तथा वृक्षारोपण विभाग के प्रमुख हाजी सलीम ने भारत को ग्रीन इंडिया बनाने के संकल्प को मूर्त रूप देने की बात रखी। इस अभियान में ज्यादा से ज्यादा संख्या में शामिल होने का आह्वान भी उन्होंने किया। हिंगनघाट में इस मुहिम की शुरुआत तहसील कार्यालय और पुलिस स्टेशन में वृक्षारोपण करके की गई। इस अवसर पर उप विभागीय अधिकारी चंद्रभान खंडाइत, उप विभागीय पुलिस अधिकारी कदम, तहसीलदार श्रीराम मुंदड़ा, थानेदार संपत चौहान, नायब तहसीलदार शमशेर पठान, नायब तहसीलदार अजय जिले, आपूर्ति अधिकारी सुहास टोक, जामा मस्जिद के सदर अब्दुल गफ्फार, सचिव अब्दुल रहमान, दावत इस्लामी हिंगनघाट जिम्मेदार मोहम्मद बश्क कादरी अत्तारी, एड इब्राहिम बख्श आजाद, आबिद रजा, इमरान खान, सत्तार अत्तारी, नदीम खान अत्तारी, सैयद सरफराज अली, सैफ खान, अनीस बेग, हुमायूं मिर्जा, मकसूब बावा, कुशाल सरकार, शर्जिल रजा, फैजान अली, अयान रजा बख्श, फारूक साबरी सहित अनेक गणमान्य लोग मौजूद थे। INBCN NEWS के लिए हिंगनघाट से रवि येनोरकर की रिपोर्ट।